ये बांका के जयपुर वाले मां काली के परम भक्त मोइनुद्दीन से, जिनके सपने में आई देवी। काली पूजा को लेकर बिहार में जगह जगह प्रतिमाएं स्थापित की जाती है। ऐसे में हम आपको मां काली के परम भक्त और गंगा जमुनी तहजीब को चरितार्थ करने वाले बांका के जयपुर निवासी मोहम्मद मोइनुद्दीन के बारे में बताने जा रहे हैं। हिंदू मुस्लिम आपसी भाईचारे का सबसे बेहतर जीवंत उदाहरण जयपुर में लगने वाला काली मेला है। एक और जहां धर्म और जाति के आधार पर अपराध को बढ़ावा दिया जाता है, लोगों की हत्याएं तक हो जाती है, वहीं जयपुर में मुस्लिम समुदाय के मोहम्मद मोइनुद्दीन मां काली का भक्त बनकर प्रतिमा स्थापित कर मेला का आयोजन कराते हैं। गंगा जमुनी तहजीब कहें या कुछ भी, ये मोइनुद्दीन इस परंपरा को वर्षों से पूरा कर रहे हैं। दीपावली 2021 बाजार पर छाने लगी दीपावली की रौनक, दुकानों पर बढ़ने लगी भीड़। सुपौल में जानिए क्या है तैयारी। दिवाली का असर बाजार में अब दिखने लगा है। त्योहार की तैयारी को लेकर बाजार में चहल पहल बढ़ गई है। रंग बिरंगे बिजली के बल्बों से लेकर अन्य सजावटी सामानों की बहुयात दिख रही है। मिट्टी के दीपक भी अब बाजार में नजर आने लगे हैं। बिहार सीएम नीतीश कुमार बोले, लालू यादव चाहें तो मुझे गोली मरवा दें, सबसे अच्छा यही होगा। राष्ट्रीय जनता दल यानी राजद सुप्रीमो लालू यादव के विसर्जन करने वाले बयान पर बिहार सीएम नीतीश कुमार ने पलटवार किया है। उन्होंने कहा है कि लालू यादव चाहें तो मुझे गोली मरवा दें, इसके अलावा वह कुछ नहीं कर सकते। मिलना और बिछड़ना रही राजद कांग्रेस की नियति, जब बीजेपी को हराने आए साथ तो बची इज्जत। यह सच है कि 2000 के विधानसभा चुनाव के बाद से दोनों पार्टियां एक दूसरे की पूरक रही हैं। साझे में लड़े तो इज्जत बची, अलग अलग लड़ने पर खास सफलता नहीं मिली। वर्षों में राजग विरोधी वोटरों की गोलबंदी मुख्य तौर पर इन्हीं दोनों दलों के बीच होती रही है। बिहार के पहली से आठवीं तक के एक करोड़ छिहत्तर लाख छात्रों के फायदे की खबर, फिर मिलेगा मिड डे मील। सभी बहत्तर हजार प्रारंभिक विद्यालयों में बच्चे को मिड डे मील मुहैया कराने की तैयारी हो रही है। पहले की तरह ही मेन्यू के मुताबिक प्रत्येक प्रारंभिक विद्यालय में मिड डे मील बनेगा और उसे गर्मा गर्म परोसा जाएगा। बिहार उपचुनाव में एनडीए की युवाओं पर नजर, हर रैली में किया जा रहा इन योजनाओं का जिक्र। बिहार की कुशेश्वर स्थान व तारापुर उपचुनाव के लिए 30 अक्टूबर को वोट डाले जाएंगे। एनडीए वोटरों के बीच युवाओं को मिली सहूलियतों पर विशेष रूप से चर्चा कर रहा। युवाओं तक यह बात पहुंचाई जा रही कि सात निश्चय के तहत सरकार ने अब तक क्या किया है। लालू यादव के बिहार आने के साथ आरजेडी के पोस्टर में दिखने लगे तेज प्रताप, सुलह की चर्चा तेज। लालू प्रसाद यादव के बिहार आने के बाद तेज प्रताप यादव को आरजेडी के पोस्टर में जगह मिली है। राबड़ी आवास के बाहर लगे पोस्टर में तेजस्वी यादव और तेज प्रताप यादव दोनों की तस्वीर लगाई गई है।
पप्पू यादव ने लालू यादव को कहा धृतराष्ट्र, मुकेश सहनी के हेलीकॉप्टर में बैठ गए कुछ बच्चे। लालू यादव अपने पुत्रों के मोह में धृतराष्ट्र बन गए हैं। यह बात कभी लालू यादव के बेहद करीबी रहे जन अधिकार पार्टी सुप्रीमो पप्पू यादव ने कही है। इधर चुनाव प्रचार में जुटे मुकेश सहनी के हेलीकॉप्टर में कुछ बच्चे बैठ गए। बिहार निलंबित थाना अध्यक्ष के पास आय से चौबीस दशमलव बेरासी लाख अधिक संपत्ति, ढाई साल तक खाते से नहीं निकाले पैसे। आय स्रोत से करीब इकतालीस प्रतिशत यानी चौबीस लाख बेरासी हजार नौ सौ चौवालीस रुपये अधिक की संपत्ति निलंबित किए गए सारण के डोरीगंज के थाना अध्यक्ष संजय प्रसाद के ठिकाने से पाई गई। तलाशी के क्रम में दो दशमलव तीस लाख रुपए नगद भी जब्त किए गए हैं। बिहार विधानसभा उपचुनाव 2021, बोले ललन सिंह, व्यवसायियों से नहीं छिपी है अपहरण और फिरौती राज की कहानी। मुंगेर में सीएम नीतीश कुमार की सभा के बाद जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष सह मुंगेर सांसद ललन सिंह ने व्यवसायियों से जन समर्थन मांगा। उन्होंने चुनावी सभा को संबोधित करते हुए कहा कि बिहार में अपहरण और फिरौती राज की कहानी व्यवसायियों से नहीं छिपी है। तारापुर में सीएम नीतीश कुमार की सभा, जब आपको जरूरत हो बुला लीजिएगा, आपके लिए हाजिर हो जाएंगे। तारापुर विधानसभा में आज बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की चुनावी सभा हुई। वे अपने पार्टी प्रत्याशी के पक्ष में चुनाव प्रचार करने यहां आए हैं। काम को मौका मिले, जब जरूरत होगी आपके लिए हाजिर रहेंगे। कटिहार, एक तरफ शमशान दूसरी तरफ दुकान, साहिब कैसे करें गंगा स्नान। कटिहार में गंगा स्नान करने वालों को काफी परेशानी हो रही है। यहाँ एक तरफ शमशान है तो दूसरी तरफ दुकान। गंगा स्नान करने वालों ने जिला प्रशासन से गुहार लगाई है, कहा कि इसका निदान किया जाए। पूर्वी सिंहभूम जिले में कोरोना के 23 एक्टिव केस, मरीजों की हो रही कड़ी निगरानी। देश भर में कोरोना के बढ़ते मामले को देखते हुए पूर्वी सिंहभूम जिला में सक्रियता बढ़ा दी गई है। टाटानगर रेलवे स्टेशन पर जांच तेज कर दी गई है। यहां बाहर से आने वाले लोगों की जांच की जा रही है।